और उधर मधिपृदेश की खंडवा में एक निजी स्कूल में बकरीज की मौके पर छातों को कल्मा और कुरान की आयते सुनाने का आरोफ लगाया गया जिसकी बाद SGM ने जिला शिक्षा अधिकारी को मामले की जांच की आदेश देती है और इस मामले में स्कूल प्रबंदन को नोटिस भी जारी कर दिया जिस पर स्कूल की प्रिंसिपल ने जवाब दिया प्रिंसिपल ने बताया कि उन्होंने सिर्फ कुरान की आयते पढ़वाई कल्मा बच्चों ने खुद पढ़़ा इस पूरे मामले पर कई हिंदू संगठनों ने आपती जताई और SDM दफ्तर पहुँचकर स्कूल के खलाफ लिखी शिकायत दर्च करवा दी जिसके आधार पर SDM ने जिला शिक्षा अधिकारी को जांच के आदेश दिये हिंदू संगठनों ने स्कूल पर कारवाई करते हुए इस स्कूल की मानेता रद करने की मांग की मदर प्रोदेश की पार्ट शालाओं में भी वीर सावरकर का पार्ट पढ़ाय जाने के रज्ज सरकार के फैसले से सियासी बवाल मच गया कॉंग्रिस ने रज्ज सरकार के स्वैसले पर हैरानी जताई और कॉंग्रिस के विधायक आरिफ मसूद ने तो इसे क्रांती कारियों का अपमान तक बता दिया लेकिन उनके इस बयान के बाद सियासी पारा हाई हो गया मुखे मंतरी शिवरास सिंग चोहान ने कॉंग्रिस पर पलटवार करते हुए साफ कह दिया कि जिन्होंने देश के लिए अपना सर्वस उन्योचावर कर दिया उनकी जीवनी पढ़ाई जाएगी इसमें क्या दिक्कत की बात है? वीर सावरकर के उन्हीं पढ़ाई दाने चाहिए अब माधिप्रदेश में स्कूली बच्चों को वीर सावरकर का पार्ट पढ़ाया जाएगा वीर सावरकर की गाथा को MP बोर्ट के पाठेक्रम में शामिल करने का बड़ा फैसला कर लिया गया है इदर उत्तराखंड के रूरकी में एक नीजी अस्पताल के मालिक ने आरोप लगाया पीडित के मुताबिक उन्हें एक बैंक अकाउंट नंबर दिया गया और उस अकाउंट में वसूली के 20 लाग रुपए डालने की धमकी दी गई लमकी बराब फोन आने के बाद से ही पीडित के घर पर उनके दोस्त और रिष्टिदार अपने अपने लाइसेंसी हथियार लेकर एकठा हो गए और उनकी सुरक्षा में जुड़ गए इसके बाद पुलिस उस फोन नंबर की तलाश में जुड़ गई जिससे पीडित के धमकी दी गई इस बीच दिल्ली पुलिस ने चार साल पहले हुए एक हठ्याकान के मामले में फराड चल रहे मार्शल आर्च के नाशनल लेवल के खिलाडी प्रवीन हुड़ा को गिरफ्तार कर लिया पुलिस के मताबिक उसने पैसों की वज़े से अपने चाचा की हठ्या की थी और तब से ही वो फरार चल रहा था जिस पर हरियाना पुलिस ने 10,000 का नाम रखा था दिल्ली पुलिस के मताबिक उसने पैसों की वज़े से अपने चाचा हरी शुड़ा की चार साल पहले हत्या कर दी थी दिल्ली पुलिस के मताबिक आरोपी से उसके चाचा ने पैसे लिये थे जो नहीं लोटाए जिसके बाद उसने अबने चाचा का अपरन किया और उनकी हत्या कर दिया और उसे अब दिल्ली पुलिस ने गिरफतार कर लिया पुलिस के मताबिक वो मार्शल आर्ट्स का नैशनल लेवल का खिलाडी रह चुका है जिसके बाद वो नीरज बवानिया गैंग से जुड़ गया था इधर उत्तर प्रदेश के कौशामी में पुलिस ने गैंगस्टर के खिलाफ कारवाई करते हुए उसकी संपत्ति को सील कर दिया पुलिस के मताबिक ड्रग्स की तसकरी करने वाले आरोपी रवी तिवारी के खिलाफ ये कारवाई गैंगस्टर आक्ट के तहद की गई और पुलिस ने कारवाई करते हुए उसके एक मकान को सील कर दिया जिसकी कीमत तरीब 28 लाक रुपे बताई गई पुलिस के मताबिक गैंगस्टर रवी तिवारी पर ड्रग्स की तसकरी करने का आरोप है और उसके खिलाफ गैंगस्टर आक्ट के तहद पुलिस ने ये कारवाई की इसके साथ ही पुलिस ने वहां ड्रक्स की तसकरी करने वाले एक और आरोपी के खलाफ कारवाई करते हुए उसके मकान को भी सील कर दिया उदर बिहार के जमुई में पुलिस से नाराज एक आदिवासी समुदाय के कुछ लोगों ने तीर कमान लेकर प्रदर्शन किया और इसी बात का विरोत करने के लिए वो लोग जमुई के बरहट ठाने के बाहर काफी संक्या में कठा हुए और उन्होंने ढोल नगाड़े बजा कर पुलिस के खलाव प्रदर्शन किया इस दोरान उन आदिवासीों के हाथों में तीर और धनुष भी दिखाई दिये उन्होंने आरोप लगाया कि अवैज छराव के खलाव जांच के नाम पर कुछ पुलिस कर्मियों ने उनके घरों में घुसकर परिवारों से अभधर्ता की जिसके बाद वहां पर पुलिस के अधिकारी पहुंचे और उन्हें करवाई का आशवासन देकर शांत कराया पुलिस कर्मिया पर अधिकारी ने ऐसा क्या उसके खलाव उन्हें करवाई करेंगे पुलिस अधिकारी के मताबिक मुनादिवासियों के आरोपों की जांच के बाद दोशी पुलिस कर्मियों के खलाव एक्शन लिया जाएगा इजबी त्रिपुरा के उना कोटी में जगनात रत्यात्रा के दोरान एक बड़ा हत्सा हो गया जिसमें साथ लोगों की मौत हो गई जबकि कई लोग गंभी रूप से घायल हो गया जिसमें बड़ी संख्या में लोग रत खीच रहे थे इसी दोरान वो रत हाई टेंशन लाइन से चूगया जिस रत को लोग खीच रहे थे वो लोहे से बना था जिसकी वज़से उन्हें तेज करंट लगा और रत में आग लग दे जिससे रत खीच रहे साथ लोगों की जान चले गई और एक दरजन से ज्यादा लोग गंभी रूप से जुलस गए हादसे के बाद वहाँ अफरा तफरी मजगई और प्रशासन ने आग से जुलसे लोगों को अस्पताल में भरती कराया हादसे की जानकारी मिलने पर तृपरा के सीम मानिक साहब ही उनाकोटी पहुँचे और अस्पताल में भरती लोगों से मुलाकात की इस दोरान उन्होंने मृत्कों के परिवारों और हादसे में जुलसे लोगों के लिए आर्थिक मदद का भी ऐलान किया